Hello everyone and welcome to learn everything. अगर आप पहली बार मेरे चैनल पर आए हैं तो सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी प्रेस कर दें, क्योंकि आने वाली वीडियोस में मैं आपको पूरा NCERT syllabus कराने वाली हूँ। तो आज के इस वीडियो में हम क्लास 6 का chapter 10 a strange wrestling match को पढ़ेंगे। ये बहुत ही इंटरेस्टिंग स्टोरी है, तो प्लीज़ आप इस वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा ताकि आपको ये स्टोरी अच्छे से समझ में आ जाए। तो चलिए बिना वक्त गंवाए हम इस चैप्टर को शुरू करते हैं। हर कोई विश्वास करता था कि विजय सिंह एक बहुत ही प्रसिद्ध पहलवान है जिसे कोई भी हरा नहीं सकता। एक समय में विजय सिंह अपने बारे में बहुत ही बड़ी बड़ी बातें करता था। एक बार उसे भूत से लड़ने का मौका मिला। तो चलिए अब हम स्टोरी को आगे पढ़ते हैं। एक बार एक पहलवान था जिसका नाम विजय सिंह था। वह एक लंबा आदमी था जिसके भारी भरकम कंधे और उसकी जो भुजाएं थी वो बहुत ही मोटी तगड़ी थी। वह जब दूसरों के सामने खड़ा होता था तो लगता था जैसे कोई जायंट है, यानी कि उसका जो शरीर था वो राक्षसों के जैसा विशालकाय लगता था। लोगों का कहना था कि विजय सिंह एक पैदाइशी पहलवान है और वो इस दुनिया में किसी को भी पहलवानी में हरा सकता है। लेकिन इस पहलवान के अंदर एक कमी थी जो हमेशा उसे मुसीबत में डाल देती थी। उसे अपने बारे में बड़ा चढ़ाकर बोलने का बहुत शौक था। एक दिन वो बाजार में बैठा हुआ था और उसके चारों ओर काफ़ी नौजवान लोगों ने उसे घेर रखा था। अब आगे क्या होता है, कई सारे दूध के गिलास पीने के बाद वो घोषणा करता है कि पता नहीं लोग भूतों से क्यों डरते हैं, मैं तो नहीं डरता और मैं तो एक बहुत ही हट्टे कट्टे भूत से मिलना चाहता हूँ और उसे सबक सिखाना चाहता हूँ। उसकी ये बात सुनते ही नौजवान लोगों के बीच में कानाफूसी शुरू हो जाती है और वो लोग उसकी तारीफ करने लग जाते हैं। और उनमें से एक कहता है कि अगर तुम अकेले रात में हॉन्टेड डेजर्ट यानी कि डरावने रेगिस्तान में जाते हो तो तुम पक्का किसी न किसी भूत से मिल सकते हो। वो लोग वहाँ पर आज़ादी के साथ घूमते हैं और वहाँ पर अजीब अजीब सी चीखें सुनाई देंगी और वहाँ पर रोने की आवाज़ें भी सुनाई देंगी। यात्रियों को वहाँ पर लूटा जाता है और मारा जाता है। और फिर वो पूछता है कि क्या तुम वहाँ जाना चाहोगे। अब इसके बाद क्या होता है कि जो विजय सिंह होता है उसके दिल की धड़कनें रुक सी जाती हैं। वो सोचता है कि उसे इतना बड़ा चढ़ाकर बोलने की क्या ज़रूरत थी। फिर वो घबराते हुए बोलता है कि हाँ, मैंने डरावने रेगिस्तान के बारे में सुना है, लेकिन मुझे लगता है कि ये बस एक कहानी है। फिर उसका एक प्रशंसक कहता है कि अरे नहीं, ये सच्ची बात है। ये जगह जैसलमेर में पश्चिम की तरफ 10 मील की दूरी पर है और ये जो जगह है ये एक भद्दी काली सी चट्टान है जो ऊंट के सिर के जैसा दिखाई देता है और उसके उस पार कुछ भी नहीं, सिर्फ रेत है और पक्का वहाँ तुम्हें भूत भी मिल सकते हैं।
अब इसके बाद क्या होता है, पूरा का पूरा गांव विजय सिंह को विदाई देने के लिए आता है, जो पश्चिम की तरफ जाने के लिए बिल्कुल तैयार हो चुका था। तभी एक महिला आती है और एक छोटा सा पैकेट उसके हाथ पर रख देती है और फिर विजय सिंह सूरज की लालिमा के साथ रेगिस्तान की तरफ चलना शुरू कर देता है। जैसे ही वो चल रहा था, रात अंधेरी और गहरी होती जा रही थी और राजस्थान के आसमान में चंद्रमा चमक रहा था और सितारे बिल्कुल साफ-साफ चमक रहे थे। जब वो अपनी मंजिल से थोड़ी सी दूरी पर रह जाता है तो विजय सिंह को उस बूढ़ी महिला के द्वारा दिए गए पैकेट की याद आती है और फिर वो उस पैकेट को खोलता है तो उसमें कुछ भी नहीं होता है, सिर्फ नमक की एक छोटी सी गांठ थी और एक अंडा था। और वो जो बूढ़ी महिला थी वो अपने पागलपन के लिए जानी जाती थी। अब जैसे ही विजय सिंह उस डरावने रेगिस्तान में अपना कदम रखता है तो वो एक आवाज़ सुनता है और उसको क्या आवाज़ सुनाई देती है कि अरे विजय सिंह, विजय सिंह, तुम रेगिस्तान में गुम हो जाओगे, इस तरफ आओ, मैं तुम्हारा दोस्त नटवर हूँ। और उसी समय विजय सिंह को ये एहसास हो जाता है कि ये उसका कोई दोस्त नहीं है, बल्कि कौन है, एक भूत है। फिर अपनी आवाज़ में बहादुरी लाते हुए विजय सिंह पीछे की तरफ देखते हुए कहता है कि अरे मेरे दोस्त नटवर, तुम कहाँ पर हो? अब अंधेरा हो गया है और मैं तुम्हें देख नहीं सकता हूँ, यहाँ आओ और मुझे रास्ता दिखाओ। और सभी अच्छे पहलवानों की तरह विजय सिंह पहले अपने दुश्मन की ताकत को देखना चाहता था कि उसकी ताकत कितनी है, और जल्दी ही उसको वो भूत दिखाई देता है। फिर विजय सिंह भूत के चेहरे की तरफ देखता है और कहता है कि तुम तो जरा से झूठ बोलने वाले भूत हो, चलो कोई नहीं, अब मुझे रात को ज़्यादा समय तक चलना नहीं पड़ेगा, मेरी तो इच्छा ही थी तुमसे मिलने की। अब जो भूत था उससे तो हर कोई डरता था, लेकिन जो विजय सिंह था वो उससे डरा नहीं, जिसकी वजह से उसकी बेइज्जती हो जाती है। अब जो भूत होता है वो अपना एक कदम पीछे रख लेता है और वो सोचता है कि जब लोग उससे मिलते थे तो वो लोग पीछे भागना शुरू कर देते थे या फिर वो बेहोश हो जाते थे, लेकिन ये कैसा क्रीचर था जिसके अंदर कोई फीलिंग्स ही नहीं थी और वो क्या कहता था कि उसे भूत से मिलना है, ये तो कोई बात ही नहीं हुई। फिर भूत कहता है, रियली, मुझे तो पता ही नहीं था कि तुम मुझसे मिलना चाहते थे। तो विजय सिंह अपनी बहादुरी की आवाज़ में कहता है, तो इसका मतलब तुम एक मूर्ख भूत हो, तुम्हें ये भी नहीं पता। विजय सिंह उसकी बेइज्जती करना शुरू कर देता है और कहता है कि तुम्हारे जैसे बेकार से भूत से तो अच्छा है कि तुम भूत ही ना होते। फिर वो कहता है कि असली बात यह है कि मैं तो आदमियों के साथ कुश्ती करते हुए थक चुका था और अब मैं एक भूत के साथ कुश्ती करना चाहता हूँ। अब जो भूत होता है वो स्पीचलेस हो जाता है, मतलब ये कि उसके पास कहने के लिए कोई शब्द नहीं होते हैं। अब भूत थोड़ी सी चालाकी चलता है और वो विजय सिंह को डराने की कोशिश करता है और वो उसकी आंखों में देखता है और वो कहता है कि वैसे तुम मुझसे ज़्यादा ताकतवर तो नहीं लगते हो।
फिर विजय सिंह कहता है कि जो हमेशा दिखता है वो सच नहीं होता, अपने आप का ही उदाहरण ले लो। तुम क्या कह रहे थे कि तुम नटवर हो, तुम तो एक गंदे से भूत हो। अगर तुम्हें मेरी ताकत पर कोई शक है तो चलो मैं तुम्हें एक नमूना दिखाता हूँ कि मेरे अंदर कितनी ताकत है। तो इसी के साथ हमारा पार्ट 1 समाप्त होता है। अब आगे हम पार्ट 2 में देखते हैं कि आगे क्या होता है। फिर विजय सिंह रेत से एक पत्थर का टुकड़ा उठाता है और वो उसे भूत को देता है और वो उसे कहता है कि अब इसे मसल दो, ये लिक्विड से भरा हुआ है। और जब भूत पत्थर को मसलने की कोशिश करता है, पहले एक हाथ से फिर दूसरे हाथ से, तभी विजय सिंह चुपचाप से अपनी जेब से वो अंडा निकाल लेता है जो उसको उस बूढ़ी महिला ने दिया था। फिर विजय सिंह उस भूत से वो पत्थर ले लेता है और उसको अपने दोनों हाथों से मसलता है और जैसे ही वो उसे मसलता है तभी अचानक से एक पीले रंग का जो यॉक होता है यानी कि लिक्विड, वो उसमें से निकलने लग जाता है। और जो एगशेल के टूटने की जो आवाज़ थी वो ऐसे लग रही थी जैसे कि वो पत्थर टूट गया हो। और वो भूत इतना ज़्यादा चौंक जाता है कि उसने देखा भी नहीं कि कब विजय सिंह नीचे झुका और कब उसने अपने हाथ भी साफ कर लिए मिट्टी से। फिर विजय सिंह ने दोबारा से एक दूसरे पत्थर के टुकड़े को उठाया और उसने भूत को दे दिया और वो भूत बिना कुछ बोले उस पत्थर के टुकड़े को ले लेता है और फिर वो उसे महसूस करता है और विजय सिंह को देखता है। फिर विजय सिंह अपनी जेब में हाथ डालता है और उस नमक की गांठ को निकाल लेता है। अब भूत उससे कहता है कि ये तो सिर्फ एक पत्थर का टुकड़ा है और वैसे भी ये क्या है, ये तो मुझे दिखाई भी नहीं दे रहा है। तो विजय सिंह उससे कहता है कि मैंने तो कभी किसी ऐसे भूत के बारे में नहीं सुना जो अंधेरे में नहीं देख सकता है। फिर वो उससे कहता है कि ये जो पत्थर तुम्हारे हाथ में है इसके अंदर नमक है और वो उससे कहता है कि इसका चूरा बनाओ और देखो। अब दोबारा से जो भूत होता है वो उसे चूरा करने की कोशिश करता है, लेकिन उसकी जो मेहनत होती है वो सारी की सारी बेकार चली जाती है। अब वो उस पत्थर को विजय सिंह को दे देता है और अब जो भूत होता है उसे अपनी भूतों की ताकत पर शक होने लग जाता है। फिर विजय सिंह उससे कहता है कि तुम मेरे लायक एक विरोधी नहीं हो जिसके साथ मैं लड़ सकूं। और फिर वो उससे कहता है कि ऐसे कमज़ोर इंसान के साथ लड़ने का क्या फ़ायदा जिसे मैं एक ही मिनट पर ज़मीन पर गिरा सकता हूं। विजय सिंह अब उस नमक की गांठ को चूरा बना देता है और उस पत्थर को जो उसे भूत ने दिया था वो उसे अंधेरे में फेंक देता है। फिर वो अपना ऊपर की तरफ उठता है और भूत के हाथ में उस पाउडर को रख देता है और उसे आदेश देता है कि इसे टेस्ट करके देखो कि ये जो पत्थर का जो मैंने चूरा बना दिया है कि ये नमक है या नहीं। अब जो भूत होता है वो बहुत ज़्यादा चौंक जाता है कि इस पहलवान में तो कितनी एक्स्ट्राऑर्डिनरी ताकत है, इसमें तो मुझसे कई गुना ज़्यादा ताकत है। तो फिर वो बिल्कुल वैसा ही करता है जैसा उसे विजय सिंह ने करने को कहा था, यानी कि वो उस नमक को टेस्ट करता है। फिर वो जो भूत होता है वो अपने आप से कहता है कि इस आदमी को अंधेरे में हराना तो बहुत मुश्किल है, लेकिन कुछ ऐसा किया जा सकता है कि इसको दूसरे तरीके से भी हराया जा सकता है।
फिर वो जो भूत होता है वो विजय सिंह से कहता है कि विजय सिंह दोस्त, तुमसे मिलकर मुझे बहुत अच्छा लगा और तुमसे मिलना मेरे लिए सम्मान की बात है और इसलिए मैं अपनी हार मानता हूँ। फिर वो आगे कहता है, लेकिन तुम आज रात को कहाँ जाओगे? ऐसा करो तुम मेरे घर पर ही आराम करो और कल तुम चले जाना। अब जो विजय सिंह होता है पूरी तरह से खुश हो जाता है और वो कहता है कि ठीक है, आज रात को मैं तुम्हारे साथ ही रहूँगा, लेकिन कल तुम्हें मेरा बंदी बनकर मेरे साथ चलना पड़ेगा। अब जो भूत होता है वो चुपचाप से इस बात को मान लेता है, लेकिन मन ही मन वो सोचता है कि वो आज रात को ही विजय सिंह को मार डालेगा। फिर भूत उसे उस गुफा में जिसमें उसका घर होता है वहाँ लेकर जाता है। फिर भूत उसे कुछ ड्राई फ्रूट्स और बहुत सारा दूध देता है और बाद में वो उसे सोने के लिए बिस्तर भी देता है जिसमें बहुत सारे तकिया और गद्दे पड़े होते हैं। लेकिन जो विजय सिंह होता है वो जागते रहता है, क्योंकि जो भूत था वो खराटे मार रहा था। और फिर आधी रात में वो अपने बिस्तर से उठ जाता है और बिस्तर के बीच में एक गद्दा लगा देता है और फिर वो इसे इस तरीके से ढक देता है जैसे कि कोई असली में सो रहा हो। और ऐसा करने के बाद ही वो एक अंधेरे से कोने में जाकर छुप जाता है। अब जैसे ही सूर्य निकलने वाला होता है तभी जो भूत होता है वो एक भारी सा डंडा ले लेता है और विजय सिंह के पास जाता है और वो उस डंडे को वहीं पर जोर से मारता है जहां पर उसे लगता है कि विजय सिंह का सिर होगा। अब उसे कराहने की कोई आवाज़ नहीं सुनाई देती तो वो मुस्कुराता है और खुश हो जाता है कि उसने अपने दुश्मन को मार दिया है। फिर अपनी तसल्ली पूरी करने के लिए वो उस गद्दे पर और 6 बार मारता है ताकि उसे यकीन हो जाए कि उसका जो दुश्मन है वो पक्का मर चुका है। और फिर अपने काम से संतुष्ट होने के बाद वो दोबारा से चुपचाप से अपने बिस्तर पर चला जाता है और अपने सर को एक कपड़े से ढकता है और दोबारा से सो जाता है। और इसी बीच में विजय सिंह चुपचाप से अपने बिस्तर पर लेट जाता है और थोड़ी देर के बाद वो कराहना शुरू कर देता है और अपनी चादर को हटाकर बिस्तर पर बैठ जाता है। अब जो भूत होता है वो भी उठ जाता है इस आवाज़ से परेशान होकर और वो अपनी चादर से चुपचाप से देखता है कि जो विजय सिंह है वो हाथ ऊपर करके उबासियाँ ले रहा होता है। अब जो भूत होता है वो बहुत ज़्यादा चौंक जाता है। फिर विजय सिंह शिकायत करते हुए कहता है, डियर गोस्ट, तुम्हारी गुफा में तो बहुत सारे कीड़े हैं। और वो कहता है कि मैं तो यहाँ बहुत अच्छी नींद में था, इतनी अच्छी नींद तो मुझे कई सालों में भी नहीं आई और यहाँ पर वो कीड़ा आ गया मुझे परेशान करने के लिए। और मैंने सुना वो जो कीड़ा था उसने 7 बार अपने पंख झपके, हालांकि उसने मुझे काटा नहीं, लेकिन ये काफ़ी ज़्यादा गुस्सा दिलाने वाला था। अब जो भूत होता है बहुत ज़्यादा डर जाता है। उसे लगता है कि मैंने तो उसे 7 बार डंडे से मारा था और इसे तो ऐसा लग रहा था कि जैसे कोई कीड़ा जो है वो पंख फड़फड़ा रहा है। और उसे लगता है कि उसने जो 7 बार डंडे से विजय सिंह को मारा था उससे तो किसी भी इंसान का कचूमर बन जाता।
अब जो भूत होता है वो सोचता है कि इस पहलवान से तो किसी भी तरह से बचा नहीं जा सकता, तो फिर वो उस गुफा से भाग जाता है और उसने जो भी पैसा वगैरह या सामान इकट्ठा किया होता है वो उसे वहीं पर छोड़कर चला जाता है। फिर इसके बाद क्या होता है कि गांव से बहुत सारे जो ऊँट होते हैं वो लाए जाते हैं ताकि वो उस संपत्ति को ले जा सके जो विजय सिंह ने उस भूत से जीती थी। इसके बाद वो उस पैसों को उनको वापस लौटा देता है जिनके वो होते हैं और फिर वो उस बूढ़ी महिला के पास जाता है उसे धन्यवाद कहने के लिए, ख़ासतौर पर उस अमूल्य उपहार के लिए जो उसे उस बूढ़ी महिला ने दिए थे। फिर वो उसकी पोती से शादी करने के लिए भी पूछता है। उसके बाद से ही जो विजय सिंह होता है वो बहुत ज़्यादा सावधान हो जाता है और वो दोबारा से अपने बारे में बड़ी बड़ी बातें नहीं करता है। और ऐसा कहा जाता है कि उसके बाद से ही उस डरावने रेगिस्तान में कभी भी किसी को कोई समस्या नहीं आई। तो इसी के साथ हमारे चैप्टर समाप्त होता है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो आप इसे लाइक ज़रूर कीजिएगा, इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा और साथ ही साथ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.